ताज़ा तरीन खबरों के लिए Prime News24 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं कृतिका। एटा जनपद के गांव सिमराऊ के मजरा क्यार में कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद डीएम एसएसपी ने हॉटस्पॉट का निरीक्षण किया है। जरूरतमंद महिलाओं, बुजुर्गों, बच्चों आदि को मास्क वितरित किए हैं। वहीं एटा जनपद में अब तक कोरोना पॉजिटिव के नौ मरीज हो चुके हैं, जबकि एक कोरोना पॉजिटिव की एएमयू अलीगढ़ में मौत हो चुकी है, जिसको लेकर जिला प्रशासन ने सभी जनपद वासियों से लॉकडाउन का पालन कर घरों में रहने की अपील की है। डीएम सुखलाल भारती, एसएसपी सुनील कुमार सिंह ने इस दौरान मौजूद अधिकारियों को निर्देश दिए कि गांव में सफाई कर्मियों के माध्यम से समुचित साफ सफाई कराई जाए। इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग की मेडिकल टीम ने डोर टू डोर भ्रमण कर स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाए। गांव के राशन डीलर को निर्देश दिए उसके गांव को हॉटस्पॉट घोषित कर दिया गया है, इसलिए समस्त कार्ड धारकों को होम डिलीवरी राशन उपलब्ध कराया जाए। डीएम एसएसपी ने इस दौरान सुविधाओं के लिए centre Saint Mary public school में भी पहुंचकर मेडिकल टीम एवं ठेकेदार को दिशा निर्देश दिए हैं। वहीं गणेशपुर में निरीक्षण कर ग्राम प्रधान से गांव के बारे में हालचाल भी लिया है। और वहीं एटा जनपद में अब तक कोरोना पॉजिटिव की संख्या नौ हो चुकी है, जबकि एक कोरोना पॉजिटिव पंद्रह वर्षीय बच्ची की एएमयू अलीगढ़ में मौत हो चुकी है, जिसको लेकर जिला प्रशासन ने समस्त जनपद वासियों से लॉकडाउन का पालन कर घरों में रहने की अपील भी की। Prime News24 के लिए विकास दुबे की रिपोर्ट।